Welcome back to Learning Outcomes. आज हम सॉल्व करेंगे कक्षा आठ विज्ञान विषय के अभ्यास प्रश्न बैंक के वे प्रश्न जो कि विज्ञान के अध्याय एक, फसल उत्पादन एवं प्रबंध से आए हुए हैं।
इस अध्याय में हमने यह जाना कि जब एक ही किस्म के पौधे किसी स्थान पर बहुत बड़े पैमाने पर उगाए जाते हैं तो उन्हें पौधे ना कह करके हम फसल कहते हैं। और ऋतुओं के आधार पर हम फसलों को दो भागों में बांट सकते हैं, रबी की फसल और खरीफ की फसल।
क्वेश्चन बैंक में अध्याय एक से टोटल पाँच प्रश्न आए हैं। प्रश्न क्रमांक एक, दो, तीन, एक सौ सोलह और एक सौ सत्रह। तो एक एक करके हम उन्हें सॉल्व करते हैं।
क्वेश्चन नंबर पहला दिया हुआ है, नीचे दिए गए कथनों को पढ़िए और यह बताइए कि किन कथनों से स्पष्ट होता है कि फसल के लिए सिंचाई आवश्यक है। पौधों को निश्चित अंतराल में जल देना सिंचाई कहलाता है, तो हम देखें इससे क्या रिलेटेड है। बीजों के अंकुरण के लिए नमी आवश्यक है, तो जी हाँ, अगर नमी नहीं होगी तो बीजों में अंकुरण नहीं होगा। पौधों की जड़ों द्वारा जल, खनिज और उर्वरकों का अवशोषण होता है, तो जल में घुल करके विभिन्न खनिज लवण जाइलम से होते हुए पौधे के विभिन्न भागों तक पहुंचते हैं, तो ये भी ऑप्शन सही होगा। तीसरा दिया है सिंचाई से मिट्टी का गठन सुधर जाता है, और चौथा दिया है सिंचाई से मिट्टी को ह्यूमस प्रचुर मात्रा में मिलता है। तो हम ये जानते हैं कि जो जैव उर्वरक है वे मिट्टी का गठन सुधारते हैं, तो तीसरा और चौथा ऑप्शन सही नहीं है। तो अब हम देखें पहला और दूसरा ऑप्शन बी में दिया हुआ है, तो इसमें हम बी पर गोला लगाएंगे। दूसरा क्वेश्चन देख रहे हैं, निम्न में से किस कार्य से मिट्टी को पोषक तत्व प्राप्त नहीं होते हैं। यहाँ ध्यान दीजिए, पूछा गया है नहीं होते हैं। तो पहला ऑप्शन देखें फसल चक्रण, तो हम जानते हैं एकांतर क्रम में फसल को उगाना फसल चक्रण कहलाता है, तो इससे भूमि की उर्वरा शक्ति बढ़ती है और खेत को कुछ समय के लिए बिना उगाए छोड़ देने में भी उर्वरा शक्ति बढ़ती है। तीसरा हम देखते हैं कटाई करना, तो फसल से अनाज को अलग करना हाथ से या फिर विभिन्न उपकरणों के माध्यम से कटाई कहलाता है, जिसका कि मिट्टी के पोषक तत्व पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। और चौथा हम देख रहे हैं जैविक खाद, तो जैविक खाद हमेशा पौधों के लिए उर्वरक शक्ति प्रदान करते हैं, पोषक तत्व प्रदान करते हैं, जिससे मिट्टी की भी पोषक तत्व में वृद्धि होती है। तो हम ये देखें इसमें जो ऑप्शन नंबर सी है वो सही होगा, क्योंकि इससे पोषक तत्व प्राप्त नहीं होते हैं।
क्वेश्चन नंबर तीन है, चित्र में दिया गया कृषि यंत्र किस कार्य के लिए उपयोगी है। ऑप्शन दिए हैं कटाई, जुताई, निराई जिसे हम निदाई भी कहते हैं, और सिंचाई। तो हमें पता है इससे ना तो कटाई की जाती है और ना ही निदाई की जाती है और ना ही सिंचाई की जाती है, तो ऑप्शन सही होगा हमारा जुताई।
अगला है क्वेश्चन नंबर 116, पहेली जल की कमी वाले क्षेत्र में रहती है, वह सिंचाई के लिए किस विधि का उपयोग करे कि जल व्यर्थ ना होकर के सीधे पौधों की जड़ों को मिले। तो हम जानते हैं कि हमारा जो ड्रिप तंत्र है वह एक ऐसा सिंचाई के लिए सिस्टम है जिसमें से पानी बूंद बूंद करके पौधों तक सीधे जड़ों तक जाता है, जिसमें एक भी बूंद पानी व्यर्थ नहीं जाता। तो जहाँ पर जल की कमी है वहाँ पर ड्रिप तंत्र का उपयोग किया जाता है। तो ऑप्शन सही होगा बी। जैविक खाद पौधों व फसलों के लिए वरदान है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन ऊपर लिखे वाक्य के लिए औचित्यपूर्ण नहीं है? यहाँ ध्यान दीजिए, नहीं पूछा गया है। पहला ऑप्शन दिया है, इन्हें आसानी से भंडारित और स्थानांतरित किया जा सकता है। तो हाँ, जैविक खाद को हम आसानी से स्थानांतरित कर सकते हैं। दूसरा दिया है, ये शीघ्रता से जल में घुल जाते हैं, तो कुछ तो जल्दी घुल जाते हैं और कुछ नहीं घुलते, तो ये ऑप्शन हमारा थोड़ा डाउटफुल है। अन्य देख लेते हैं। से जल संग्रहण क्षमता को बढ़ाते हैं, यहाँ पर मिट्टी होना चाहिए, तो मिट्टी की ये जल संग्रहण क्षमता को भी बढ़ाते हैं और मिट्टी के गठन को भी सुधारते हैं। तो ये दोनों ऑप्शन सही हैं। तो अर्थात ए, सी और डी जो है वो औचित्यपूर्ण है। जो बी ऑप्शन है इसका सही आंसर होगा, क्योंकि यहाँ पूछा गया है औचित्यपूर्ण नहीं है, तो हम यहाँ पर बी में गोला लगाएंगे।
अभ्यास प्रश्न बैंक में आए चैप्टर वाइज क्वेश्चंस के रिवीजन के लिए लर्निंग Outcomes के साथ में बने रहिए और बच्चों की तैयारी कराते रहिए। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नेक्स्ट नमस्ते।